Hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. तो आज की रेसिपी बहुत ही खास बनने वाली है। वो बनेगी कच्ची मूंगफली और खीरे का बहुत ही कमाल का रायता, जो शायद ही आपको पता होगा। तो चलिए बिना देरी के फटाफट शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिया है मिक्सर जार और उसमें डाल देंगे कच्ची मूंगफली एक कटोरी के करीब, छोटी कटोरी है। और अब डालना है इसमें आधा चम्मच के करीब चीनी और आधा ही चम्मच हम डालेंगे इसमें नमक। और ये आधा चम्मच मैंने डाला इसमें काला नमक। और थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरीके से पीस लेना है। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, दो चम्मच के करीब पानी डाला है मैंने, बड़ा चम्मच है। और इसे ढक्कन लगा के अच्छी तरीके से पीस लेना है। देखिए इस तरीके से, न ज़्यादा दरदरा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा एकदम महीन पीसना है इसको, एकदम इसी तरीके के इसको पीसना है। और ये मैंने ले लिया है एक खीरा, उसे अच्छी तरीके से धो लिया है और खीरे के साइड्स को काट लेना है। देखिए साइड साइड को उसको काटना है, खीरे को छीलना नहीं है। तो ये रहते मैं एक ही खीरे के यूज़ करूँगी, आपको जितना कम ज़्यादा बनाना है उस हिसाब से आप मूंगफली ले सकते हो और उसी हिसाब से आप खीरे को भी ले सकते हो। तो खीरे को मैंने बीच से कट किया है और उसके बाद में इसे इस तरीके से काटना है। kheerekaraita ज़्यादातर घरों में बनता ही रहता है, लेकिन ये कुछ अलग तरीके का है। कई लोग खीरे को ग्रेट करके डालते हैं, कई लोग काट के डालते हैं, लेकिन इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करके ही डालना है। ये रायते में एकदम बारीक काटना है इस तरीके से, बड़े-बड़े पीस भी नहीं होना चाहिए और छोटे भी नहीं, और इसे ग्रेट भी नहीं करना है। तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। और अब खीरा कट चुका है। अब ये मैंने ले लिया है, एकदम गाढ़ी दही लेनी है। दही 200 ग्राम के करीब है। और ये कटा हुआ खीरा अब हम वो दही में डालेंगे। दही को मैंने पहले से ही अच्छी तरीके से फेंट लिया है, तभी ये खीरे को इसमें डाल देना है। बहुत ही जल्दी ये रायता बनता है, मुश्किल से पाँच मिनट भी नहीं लगता है इसको बनाने में। तो आप कभी भी अगर फटाफट से कुछ बनाना है तो आप ये kheerekaraita ज़रूर ट्राई करना। तो ये मैंने इसमें डाला है, जो हमने मूंगफली का पेस्ट बना के रखा था ना, उसको डाल देना है। मूंगफली को इसमें भूनना नहीं, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान देना, कच्चे ही मूंगफली इसमें डालना है, इससे इसका एकदम अलग सा टेस्ट आएगा। और मूंगफली की मात्रा भी बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, जितना मैंने डाला है उसी हिसाब से मूंगफली डालना आप कम ज़्यादा जब बनाते हो। तो इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लेना है। तभी थोड़ा सा मैं टेस्ट करके देखती हूँ कि इसमें नमक परफेक्ट है या नहीं है। तो नमक मुझे कम लग रहा है, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें काला नमक और ऐड कर दिया है। आप चाहें तो इसमें काला नमक डालें या फिर वाइट नमक डाल सकते हैं। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं और फिर से इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। तब ये हमारा रायता तैयार हो चुका है। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ प्लेट में। ऊपर से मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और ये मैंने थोड़ा सा काली मिर्च ले लिया, इसे कूट के डालना है। अगर आपको पाउडर डालना है तो पाउडर भी इसके ऊपर डाल सकते हो। तो तैयार हो चुका है हमारा पाँच मिनट में बनने वाला बहुत ही बढ़िया कच्ची मूंगफली और खीरे का रायता। इसे आप दाल चावल के साथ खा सकते हो, किसी भी चीज़ के साथ आप इसे खा सकते हो, बहुत ही बढ़िया लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई करना और कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसा लगा। और चैनल पे जो नए हैं सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।